हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू रोल। शाम के टाइम जब हमें चाय पीना हो तो हम क्या करते, कभी पकौड़े बना लेते या कभी प्याजी। लेकिन एक बार जब आप आलू रोल को बनाकर खाएंगे ना तो इसकी आपको लत लग जाएगी। ये बहुत क्रिस्पी एंड क्रंची बनता है। आप अपने बच्चों को बना कर देंगे तो वो खुश होकर खा लेंगे। और हाँ, अगर मेरी आलू रोल वाली रेसिपी पसंद आ जाए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये हाफ के जी आलू है और इसे मैं बॉईल कर दी हूँ और इसके छिलके को इस तरीके से उतार देना है। अब हमें यहाँ क्रश कर लेना है, यानी कद्दूकस करना है। तो ये देखिए सारे को मैं कर दी हूँ। अब एक चम्मच इसमें लहसुन की पेस्ट डालना है और एक चम्मच अदरक की पेस्ट, एक चम्मच हरी मिर्च की पेस्ट और अब हमें इसमें डालना है आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप इसमें और भी मिर्ची ऐड कर सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे दो चम्मच विनेगर डाल दी हूँ। विनेगर डालने से इसकी टेस्ट और भी बढ़ जाती है। तो ये देखिए एक चम्मच मैं पहले डाल दी थी, अब एक चम्मच और। अब इन सारे मसाले को और आलू को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्स हो चुका है। अब हमें इसमें ऐड करना है एक कप कॉर्नफ्लोर। और हाँ, हमें इसे ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं मिक्स करना है, बिल्कुल मीडियम मिक्स कर लेना है। अब इसमें हमें डाल देना है एक चम्मच नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मिक्स होकर रेडी है। आप चाहे तो आप इसे किसी टाइप की भी शेप दे सकते हैं, या तो रोल बना सकते हैं या इस टाइप की आप गोल गोल करके बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गोल वाली शेप दी हूँ। और हाँ, मैं आपको एक टिप्स बताती हूँ। अगर आपके हाथ में ये चिपक जाए तो आप इसमें और थोड़े से कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें तेल को गरम कर लेना है। तो तेल गरम हो चुका है और हमें मीडियम फ्लेम में इसे डालना है। हमें गैस का फ्लेम को हाई नहीं रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर सही से बन नहीं पाएगा। तो इस तरीके से हमें उलटते पुलटते रहना है। और जब आलू रोल हल्की ब्राउन हो जाए तो हमें गैस का फ्लेम को लो कर देना है ताकि क्रिस्पी एंड क्रंची बन सके। जब आलू रोल पूरी तरीके से ब्राउन हो जाए तो गैस का फ्लेम को हाई कर देना है और उसके बाद हमें इसे निकालना है। तो ये देखिए बनकर रेडी है। अब हम तेल को छान लेंगे और एक प्लेट में इसे डाल देंगे। तो ये देखिए गर्मा गर्म shaam ka nashta आलू रोल बनकर रेडी है। और हाँ, मैं इसे चेक करके दिखाती हूँ क्रिस्पी बनी है।
तो आपने आवाज़ सुनी, अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आलू रोल कितना क्रिस्पी बनी है। तो फ्रेंड्स, एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। मैं हमेशा इजी रेसिपी आप सबसे शेयर करती हूँ ताकि आप घर में बहुत इजी तरीके से बना सके। Take care, bye bye.